अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी शोज जी फाइव के साथ बिल्कुल फ्री आपके बहुत याद आती है बाबुजी याद आता है जब आप चट्टान की तरह मेरे साथ खड़े रहते थे हमेश्वा सच का साथ देते थे प्लीज जल्दी से ठीक हो जाए ना बाबुजी ये बताने से पहले तुम मर क्यों नहीं गया ऐसी कौन सी बात है जो आप हमसे कहने की कोशिश कर रहे है बाबुजी शान्त शान्त अम्मेमा कृपा कीज़े अम्मेमा बाबुजी को पूरी तरह ठीक कर दीज़े अब आएगा असली मसा असे मैं जानती हूँ कि हमें हमारे नए बिजनिस की शुरवात दुबारा करनी पड़े है और मुझे पूरा वरोसा है कि आप तब की हिम्मत, मेहनत और लगन से हम सब लेकर इस कंपनी को साब केसे आया यहां केसे आया आप लोग प्लीज एसे भरदर में पचाएए आप लोग शान तो चाहिए आप लोग बहर चलिए आईए मेरे साब अप लोग शान तो जाओ केसर मेटम केसर इतना ड्रामा हुआ है इतना ड्रामा हुआ है इतना ड्रामा हुआ है ना हवन में कि क्या बताऊंगा तुम्हें होना चीदावा शकुंकला हमको किसी ने बुलाए नहीं तो हम आते कई से लो कर लो बात अरे बद्दुआ और शकुंतला इने बुलावे की जरूद कब से पढ़ने लेगी बला मजाग कर रहे हूँ? हाँ वैसे कबीर में मुरत खतम होने से पहले सूरस तक पहुचा दिया था हवन करवा दिया यह सब हो गया था लेकिन राजगार निवास का कोई भी बड़ा इवेंट हो और तुम्हारा ड्रामा ना हो अधूरा अधूर असा लगता है नहीं? तो हितल के भी एकदम अंजान बन रहे हो है जल बेहन हां? तुमरी बिटिया की जिंदगी बचाने और साथ नहीं में हमने तुमरा साथ तिया का दिया तुम हम रा साथ नहीं दोगी का मतलब तुम तुम ये चाहती ओ कि मैं अंशौर आरति का रिष्टा करवादा हूं? अरे हम तो जानते थे, लेकिन आज आपने थाबित कर दिया, आपसे ज़्यादा समझदार और आपसे ज़्यार कोई है ये नहीं, इसलिए तो आपकी और हमरी बहुत पट्टी है, ठीक है, ठीक है, लेकिन इसमें मेरा क्या फाइदा है? गटबंदन है, तलबहन गटबंदन, अब सूरज और केसर तो आपके हाथ आने बाले नहीं, तो कोई न कोई तो चाहिए न, राजगार निबास में आपके पाले में, आप तो बस अंसर आर्ती की साधी करवादो, फिर राजगार निबास आके आर्ती आपके इसारोपे नाचेगी, और आज, वह आपके ऐसानों ताले चिंदेगी भर दबा रहेगा।